नमस्कार प्यारे बच्चों व साथियों, मैं Anoop Sihag आपके साथ एक और नए लेक्चर के साथ आपका स्वागत है आपके YouTube channel math by Anoop Sihag में। आज हम एक ऐसा क्वेश्चन लेके आए हैं जिसका हर किसी घरेलू जगह पे यूज होता है। अब बेसमेंट में जो टंकी बनी होती है उसमें ये नहीं पता होता हमें कितने लीटर पानी आता है। छत के ऊपर टंकी रखी होती है प्लास्टिक की, हम ये कह देते हैं एक हज़ार लीटर की, कोई दो हज़ार की है, कोई पाँच सौ लीटर की है, लेकिन बेसमेंट में जो टंकी बनी है उसमें कितने लीटर पानी आता है, ये बात ज़रूरी भी है। कई बार ये नहीं पता चलता, कोई पूछने लग जाए छत पे जो टंकी रखी है इसमें से कितनी भरी जा सकती है, हमें यही नहीं पता उसमें कितने लीटर पानी आता है। तो आज हम ये निकालना सीखेंगे कि बेसमेंट में बनी टंकी में कितने लीटर पानी आता है। और एक सबसे बड़ी दिक्कत ये होती है, Math में जो क्वेश्चन होते हैं उनमें सेंटीमीटर और मीटर का यूज़ होता है, लेकिन घरों में जो टंकी होती है वो किस पे बात करते हैं, फुट के ऊपर बात करते हैं। तो हम जो ये रिजल्ट भी लेके आए हैं किसके लिए लेके आए हैं, फुट के लिए। लंबाई जैसे फुट में है, चौड़ाई भी फुट में है और ऊंचाई भी फुट में है। सबसे पहले क्या होता है, एक बात बताएं, 10 सेंटीमीटर चौड़ी, 10 सेंटीमीटर ऊंची और 10 सेंटीमीटर लंबी अगर कोई टंकी है, उसके अंदर अगर 10-10 सेंटीमीटर के हम टुकड़े लें, लेंथ भी 10 सेंटीमीटर, चौड़ाई भी 10 सेंटीमीटर, अगर ऐसा कोई छोटा सा बॉक्स तैयार करते हैं ना, उस 10 सेंटीमीटर इंटू में 10 सेंटीमीटर इंटू में 10 सेंटीमीटर, इसको आयतन कहते हैं ना। आयतन का सूत्र क्या है, आयतन का मतलब क्या होगा, लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, लेंथ ब्रेथ हाइट, लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई। अगर तीनों की गुणा कर देते हैं तो हमें ये पता चल जाता है उसके अंदर की जगह कितनी है, टंकी के अंदर जो जगह है वो कितनी है। लेकिन उससे पहले ये समझना ज़रूरी होता है, 10 10 10 सेंटीमीटर के हैं तो 1000 जो सेंटीमीटर क्यूब होगा उसके अंदर 1 लीटर पानी आता है। 1000 सेंटीमीटर क्यूब में कितने लीटर पानी आता है, 1 लीटर, क्योंकि वो 10-10 के सारे गुणा की हमने 1000 सेंटीमीटर क्यूब हो गया और उसके अंदर कितने लीटर पानी आता है, 1 लीटर। ये मापन यहाँ से चलता है कि 1000 सेंटीमीटर क्यूब की कोई जगह है उसके अंदर 1 लीटर पानी ही आता है। अब क्वेश्चन की बात करें, हम फुट में जाएं, अगर टंकी की लेंथ ब्रेथ हाइट की भी बात करें, अगर हम ये मान के चलें एक एक फुट की है, 1 फुट चौड़ी है, लंबाई भी 1 है, चौड़ाई भी 1 फुट है और आपकी ऊंचाई भी कितनी है, 1 फुट है, तो आपने इनकी मल्टीप्लाई करनी है एक एक फुट की, तो ये 1 फीट क्यूबिक लिखा जाता है, पावर 3 लिखी जाती है क्योंकि 3 फुट वाली चीज़ों की मल्टीप्लाई की तो फीट के ऊपर कितना आता है, 3। अगर 2 फीट वाली टर्मों की मल्टीप्लाई करेंगे हम, गुणा करेंगे तो उसके ऊपर क्या आता है, फीट स्क्वायर। एरिया की बात करते हैं हमेशा स्क्वायर में आती है, आयतन की बात करते हैं किस में आती है, क्यूब में आती है।
अब हम यहाँ पर एक बात लेके चलेंगे कि जो एक इंच है, क्योंकि फुट के लिए क्या समझना पड़ेगा, इंच, बारह इंच मिलकर, बारह इंच मिलकर एक फुट बनाते हैं। ठीक है, कई बार हम ऐसे नॉर्मल भी नहीं करते भाई, अपना जो मापन सिस्टम है नॉर्मल, हम ये मान के चलते हैं हमारा ये भी छः इंच का होता है और ये भी छः इंच का। जब भी फुट के लिए कहीं पे मापना हो तो हम ऐसे रख लेते हैं हमारा ये कितना होता है, एक फुट होता है, नॉर्मल की बात करें। और उसमें जो इंच होते हैं वो कितने इंच होते हैं, बारह इंच होते हैं। और एक इंच में, क्योंकि आना कहाँ पे पड़ेगा, सेंटीमीटर के पास आना पड़ेगा, लेकिन आपने तो लास्ट में एक बात याद रखनी पड़ेगी भाई किससे मल्टीप्लाई करना है कि हमें ये पता चल जाए कि टंकी में कितने लीटर पानी आता है, लेकिन उसके लिए पूरी वीडियो आपने देखनी पड़ेगी। बारह इंच है तो एक इंच में आपका 2.54 सेंटीमीटर होता है, ये मापन होता है। ठीक है, एक इंच में कितना होता है, 2.54 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर मैंने एक फीट में 12 इंच होते हैं और 12 की मल्टीप्लाई 2.54 के साथ करूँगा तो 30.48 आएगा, फोर, फोर एट। ठीक है, तीस पॉइंट चार आठ ऐसे बोलना होता है वैसे तो, लेकिन अपना नॉर्मल भाषा में तीस पॉइंट अड़तालीस भी कह देते हैं। तो एक फुट में इतना आया। टंकी कितने की है, फुट गुणा फुट गुणा फुट। बाद में ये बता दें मैं किससे गुणा करनी है। अगर मैं इस तीस पॉइंट अड़तालीस, ये लेंथ भी इतनी है इसकी, लेंथ लंबाई, ब्रेथ चौड़ाई, चौड़ाई भी एक ही फुट है, ऊंचाई भी इसकी कितनी है, एक ही फुट है। जब हम इनकी मल्टीप्लाई करेंगे ये तीस हज़ार तीन सौ सोलह, अट्ठाईस हज़ार तीन सौ सोलह पॉइंट समथिंग आएगा, इतने फिट क्यूबिक आएगा। ठीक है, ये फिट क्यूबिक किस में बन गया अब, सेंटीमीटर क्यूब में। ठीक है, फिट थे, फिट को हमने किसमें लिया है, सेंटीमीटर सेंटीमीटर सेंटीमीटर, इतने सेंटीमीटर क्यूब आएगा। लेकिन एक हज़ार सेंटीमीटर क्यूब में कितना बनता है, एक लीटर बनता है। अगर मैं एक सेंटीमीटर क्यूब की बात करूं कितना आएगा, ये हज़ार यहाँ पे गुणा में होगा, उधर भाग में चला जाएगा, तो इसके भाग में कितना आ जाएगा, हज़ार आ जाएगा। तो अट्ठाईस पॉइंट तीन एक छः लीटर एक फुट में इतना पानी आता है, एक फुट क्यूबिक में इतना पानी आता है। ठीक है, जिस तरह हमारे पास गेहूं मापने का मेप नहीं होता, और उस नेप में हम कुछ भी डालते हैं, कहते हैं भाई चालीस किलो होगी। ये मापन कर दिया गया कि एक फीट क्यूबिक कहीं पर जगह बनती है, उसके अंदर अट्ठाईस पॉइंट तीन एक छः लीटर पानी आ सकता है। तीन सौ सोलह है ये, तो अट्ठाईस पॉइंट तीन से हमें गुणा करनी होती है। अब बात करें किसकी, कोई कह देगा कि मेरी टंकी पाँच फुट लंबी है, चार फुट चौड़ी है और तीन फुट ऊंची है। तो आपने करना क्या है, पाँच की गुणा चार के साथ जितनी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई है सबकी गुणा करनी है। पाँच चौका बीस गुणा में तीन, साठ आ गया। इस साठ की गुणा जितना भी आए ना आपने, उसकी गुणा किसके साथ करनी है, अट्ठाईस पॉइंट तीन के साथ करनी है। जो रिजल्ट आएगा कैलकुलेटर में होने के बाद उतने लीटर आपका लगभग क्या होगा, उस टंकी में पानी आएगा। टंकी का पानी मापना तो क्या करेंगे हम, जितने फुट लंबाई चौड़ाई ऊंचाई है उसके साथ हम क्या कर लेंगे, इसकी मल्टीप्लाई कर देंगे। किसके साथ, अट्ठाईस के साथ। अट्ठाईस के साथ गुणा करते हुए ये पता चल जाएगा कितने लीटर पानी आता है टंकी में। बेसमेंट में भी टंकी बनी हो या इस तरह की टंकी कई बार छत पे भी बनवा लेते हैं तो उसमें भी ये पता कर लेते हैं कि कितना हमें उस टंकी में कितने लीटर पानी आएगा। क्योंकि जिस तरह किसी ने टैंकर डलवाना हो पानी का, टैंकर वाला ये कह दे भाई ये टैंकर मेरे पास दस हज़ार लीटर का है, तो हम ये बता सकते हैं भाई आधा टैंकर आएगा या उसमें एक टैंकर आएगा, कितना टैंकर आएगा, तो सब कुछ पता कर सकते हैं। बस आपने गुणा किसके साथ करनी है, उसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई की अट्ठाईस पॉइंट तीन के साथ। एक समस्या और आएगी आपके पास, एक प्रॉब्लम और आएगी। प्रॉब्लम क्या है, कोई कह देगा मेरी टंकी तो छः फुट तीन इंच की है, चार इंच की है, पाँच इंच की है, तब कैसे समाधान करेंगे। उस समय आपने क्या करना है, अगर टंकी की लंबाई चौड़ाई ऊंचाई अलग-अलग है, जैसे किसी की छः फुट और छः इंच की है, ये लंबाई होगी, चौड़ाई होगी पाँच फुट चार इंच की और ऊंचाई होगी इसकी चार फुट तीन इंच की। पॉइंट नहीं लिखेंगे यहाँ पे, छः फुट छः इंच, पाँच फुट चार इंच, चार फुट तीन इंच, इंच में होता है। कई ये गलती करते हैं, इसको छः पॉइंट छः ले लेते हैं, इसको पाँच पॉइंट चार ले लेते हैं। अगर किसी मिस्त्री का भी हिसाब करना हो ना, मैं फुट में पत्थर लगवाया है, कहीं पर रंग रोगन करवाया है, तो उन पॉइंटों के लिए पता है क्या, ये बातें ध्यान रखनी होती है, क्योंकि इंच में बारह टर्म होती है। कितनी होती है, बारह, और वो किस कितने दशमलव में फिट करनी है हमें, दस में। तो दस में कोई बारह चीज़ आ नहीं सकती, तो वो चीज़ें छोटी कर करके लेके आनी पड़ेगी। क्या कह रहा हूँ मैं, पॉइंट दशमलव सिस्टम में तो दस होते हैं और इंच कितने होते हैं, बारह। दस जगह है और बैठाने वाले कितने हैं, बारह। या ये समझ लो भाई दस आम और खाने वाले कितने हैं, बारह है, तो पूरा पूरा तो नहीं मिलेगा, उनको क्या मिलेगा, हिस्सा मिलेगा कुछ। जब एक इंच होगा उसको पॉइंट जीरो एट थ्री लिखते हैं, दो को पॉइंट एक छः लिखते हैं, तीन की जगह आ जाए तो पच्चीस लिखेंगे, क्योंकि हमें पता तीन तीन इंच के चौथा हिस्सा, चौथा हिस्सा कितना होगा पच्चीस, चार चार के तीन हिस्से बनेंगे तो ये तैंतीस आ जाएगा तीन हिस्से में, और छः हिस्से बनेंगे, छः इंच पे आएगा तो आधा हो जाएगा, आठ पे आएंगे तो हम इसका चौथा हिस्सा हो जाएगा, ये डबल, क्योंकि दो हिस्से एक और एक दो और एक, हम दो हिस्सों की बात करेंगे तीन में से। इस तरह ये आपने सारे पॉइंट सिस्टम ध्यान रखने पड़ेंगे। अब मैं क्या कहता हूँ, छः पॉइंट, इसको छः नहीं लिखेंगे, छः इंच को क्या लिखते हैं, पॉइंट फाइव, छः पॉइंट फाइव, कैलकुलेटर में छः पॉइंट फाइव लिखेंगे। अगर पाँच फुट चार इंच है, पाँच तो ये आ जाएगा और चार इंच की जगह पॉइंट तैंतीस लिखेंगे तो पाँच पॉइंट तैंतीस। ठीक है, ये उस जगह भी काम आएगी जब ट्रक में रेती आती है। अगर किसी ने मकान बनवाना, ट्रक में रेती आए, कोई कह दिया ना लीटर में क्या फ़र्क पड़ता है, अंदाज़ा कर लेंगे छः पाँच चार। ट्रक में अगर रेती आ गई फिर तो नहीं कर सकते। अगर रेती का भी पता करना है वो भी इसी तरीके से क्या करेंगे, पता करेंगे। उसके लिए भी हम एक और लेक्चर बनाएंगे एक दिन, तो आपकी ये चीज़ वहाँ पे भी काम आएगी। चार फुट तीन इंच है तो आपने ये तो करना नहीं भाई, ऐसे तो गुणा करनी नहीं कि छः इंच को छः लिख दे, इसको ये लिख दे, ये तो गलत हो जाएगा। छः इंच को पॉइंट पाँच लिखते हैं, चार इंच को पॉइंट तैंतीस लिखते हैं और तीन इंच को देखो, तीन इंच को पॉइंट पच्चीस लिखते हैं। अब आपने छः पॉइंट पाँच, पाँच पॉइंट तैंतीस, चार पॉइंट पच्चीस की गुणा करके किसके साथ गुणा करनी है, अट्ठाईस पॉइंट तीन एक छः के साथ। जो भी आंसर आएगा उतने लीटर पानी आपकी टंकी में आता है। ठीक है, लेक्चर पसंद आया तो लाइक कर देना, शेयर कर देना ज़्यादा से ज़्यादा। अगर किसी के पास ये पहली बार वीडियो पहुँचे तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। ऐसे हम हर संडे को एक इस तरह की वीडियो लेके आते हैं जो आपके घरेलू काम में आए। धन्यवाद आपका जो आपने लेक्चर पूरा ध्यान से सुना।